नमस्कार, हिंदी की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम भोर और बरखा के बहुविकल्पीय प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, भोर और बरखा शीर्षक कविता के रचयिता कौन है? विकल्प हैं रहीम, कबीर, महादेवी वर्मा या मीराबाई। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है मीराबाई। अगला प्रश्न है, कवित्री मीराबाई ने पहले पद में किसका वर्णन किया है? विकल्प हैं कान्हा जी द्वारा गोपियों को परेशान करने वाले दृश्य का वर्णन किया है, यशोदा माँ द्वारा कान्हा जी को सुबह जगाने के दृश्य का वर्णन किया है, कान्हा जी द्वारा गायों को चराने ले जाने वाले दृश्य का वर्णन किया है या इनमें से कोई नहीं। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है यशोदा माँ द्वारा कान्हा जी को सुबह जगाने के दृश्य का वर्णन किया है। अगला प्रश्न है, रजनी बीतने पर क्या होता है? विकल्प हैं, सुबह हो जाती है, सभी घरों के दरवाजे खुल जाते हैं, गोपियां दही को मथकर मक्खन निकालती हैं या उपर्युक्त सभी। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है उपर्युक्त सभी। अगला प्रश्न है, सभी लोग किसकी जय जयकार कर रहे हैं? विकल्प हैं कान्हा जी की, यशोदा जी की, नंद बाबा जी की या ग्वालों की। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है कान्हा जी की। अगला प्रश्न है, कृष्ण ने सभी नगरवासियों की रक्षा के लिए क्या धारण किया है? विकल्प हैं विराट रूप, पर्वत, धनुष तीर या इनमें से कोई नहीं। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है पर्वत। अगला प्रश्न है, गोपियां दही को मथकर क्या निकालती हैं? विकल्प हैं मलाई, लस्सी, मक्खन या इनमें से कोई नहीं। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है मक्खन। अगला प्रश्न है, भनक शब्द का क्या अर्थ है? विकल्प है मंद और अस्पष्ट ध्वनि, आभास, उड़ती हुई खबर या उपर्युक्त सभी। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है उपर्युक्त सभी। अगला प्रश्न है, रिक्त स्थान को पूरा करो। मीरा के प्रभु डैश नागर शरण आया को तारे।
विकल्प हैं गिरधर, गोपाल, लालजी या इनमें से कोई नहीं। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है गिरधर। अगला प्रश्न है, यशोदा माता भोर होने पर किसे उठाती हैं? विकल्प हैं बलराम को, नंद बाबा को, कान्हा जी को या गोपियों को। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है कान्हा जी को। अगला प्रश्न है, कवित्री मीराबाई किसके लिए जानी जाती हैं? विकल्प हैं अपनी सुंदरता के लिए, अपनी कृष्ण भक्ति के लिए, अपनी महानता के लिए या इनमें से कोई नहीं। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है अपनी कृष्ण भक्ति के लिए। अगला प्रश्न है, दूसरे पद में कवित्री मीराबाई ने किसका मनमोहक चित्रण किया है? विकल्प हैं भक्ति का, कान्हा जी का, सावन मास का या भगवान की छवि का। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है सावन मास का। अगला प्रश्न है, मीरा को किसके आने की भनक मिली? विकल्प हैं ग्वाल बालों के आने की, गोपियों के आने की, श्री कृष्ण के आने की या माँ यशोदा के आने की। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है श्री कृष्ण के आने की। अगला प्रश्न है, सभी ग्वाले हाथ में मक्खन और रोटी लिए किसका इंतजार करते हैं? विकल्प हैं कान्हा जी का, गायों का, अन्य दोस्तों का या अपने बाबा का। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है कान्हा जी का। अगला प्रश्न है, चहुदिस शब्द का क्या अर्थ है? विकल्प है दिशा की ओर, चारों ओर, चारों दिशाओं में या इनमें से कोई नहीं। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है चारों दिशाओं में। अगला प्रश्न है, भोर होने पर देवता और मनुष्य किसके दर्शन करने के लिए इंतजार करते हैं? विकल्प हैं श्री कृष्ण के, यशोदा माँ के, कवित्री के या इनमें से कोई नहीं। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है श्री कृष्ण के। अगला प्रश्न है, तारे शब्द का क्या अर्थ है? विकल्प है तलाश करना, उद्धार करना, कल्याण करना या ख और ग दोनों। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है ख और ग दोनों। अगला प्रश्न है, रिक्त स्थान को पूरा करो। नन्ही नन्ही बूंदन मेहा बरसे, शीतल पवन डैश की।
विकल्प हैं मन भावन, लुभावन, सुहावन या सुखावन। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है सुहावन। अगला प्रश्न है, सावन की बरसात कवित्री मीराबाई को क्या महसूस करवाती है? विकल्प हैं, मानो सावन का मास मन में अशांति लाता हो, मानो सावन का मास सबको सुख देने के लिए आया हो, मानो श्री कृष्ण खुद चलकर उनके कल्याण के लिए उनके समक्ष सावन के रूप में आ गए हैं, या इनमें से कोई नहीं। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है मानो श्री कृष्ण खुद चलकर उनके कल्याण के लिए उनके समक्ष सावन के रूप में आ गए हैं। अगला प्रश्न है, दही कौन बिलो रही है? विकल्प हैं राधा, यशोदा, गोपियां या ग्वाल बाल। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है गोपियां। अगला प्रश्न है, शरण में आने वाले लोगों के साथ प्रभु क्या करते हैं? विकल्प हैं, उन सभी का सम्मान करते हैं, उन सभी का उद्धार करते हैं, उन सभी का ध्यान रखते हैं या सबकी मनोकामना पूर्ण करते हैं। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है उन सभी का उद्धार करते हैं। अगला प्रश्न है, सावन के महीने में किसका मन उमंग से भर जाता है? विकल्प हैं मीराबाई का, यशोदा का, कृष्ण का या गोपियों का। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है मीराबाई का। अगला प्रश्न है, उमग्यो शब्द का क्या अर्थ है? विकल्प है उमड़ आना, मंदिर जाना, उत्साहित होना या खुश होना। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है उत्साहित होना। अगला प्रश्न है, भोर और बरखा पाठ में मीराबाई ने किसका वर्णन किया है? विकल्प हैं कृष्ण जी का, श्रावण मास का, सावन की बरसात का या उपर्युक्त सभी। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है उपर्युक्त सभी। अगला प्रश्न है, इस कविता में किस ऋतु का वर्णन किया गया है? विकल्प है सर्द ऋतु का, ग्रीष्म ऋतु का, वर्षा ऋतु का या वसंत ऋतु का। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है वर्षा ऋतु का। अगला प्रश्न है, किसके आने की आहट सुनकर मीरा प्रसन्न हो गई? विकल्प हैं गोपियों की, ग्वाल बालों की, श्री कृष्ण की या सखियों की। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है श्री कृष्ण की।
आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।